नमस्कार दोस्तों, सिविल ग्यान में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि जब हम लोग पाइल फाउंडेशन को कंस्ट्रक कर लेते हैं उसके बाद में अब आगे की प्रोसेस क्या होगी हम लोग pile cape के लिए आगे क्या process चालू करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग pile head की breaking से लेके और pile cape के construction तक पूरी process जानेंगे किस तरीके से हम लोग पूरा construction करते हैं क्या-क्या process होती है क्या-क्या चीजों का हम लोगों को ध्यान में रखना पड़ता है यह सारी चीजें आज हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रदीप और आप देख रहे हैं सिविल ज्यान अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों तो अभी जाके subscribe कर लिजिए subscription के जो option है वो आपके सामने visible है अपने दोस्तों को भी recommend कीजिए ताकि वो भी subscribe कर सके दोस्तों अगर आप 32 इंच की टीवी खरीदना चाते हो मात्र साड़े आठ हजार रूपे में और 24 इंच की अगर आपको खरीदनी है तो available है मात्र 7,300 रूपे में description में दिये गए link पर click करें और review भी देखें और वहाँ से अगर आपको पसंद आती है तो आप लोग purchase कर लें दोस्तों ये ध्यान रखें कि जब भी आप लोग purchase करें तो इसी link पर click करके ही purchase करें तो दोस्तों जब हम लोग pile foundation का construction कर लेते हैं तो उसके बाद में अब हम लोगों को cut off level पे पहुँचना रहता है जो भी हमारा drawing में level दिया होवा रहता है हमको जिस level पे PCC करनी रहती है उस level तक हम लोग फिर excavation करते हैं excavation करने के बाद में हम लोग जो भी pile heads निकलते हैं अब देखिए क्या होता है कि हम लोग तो ground level पे जो भी हमारे पास में ground available होता है उस level तक हम लोग pile foundation को कर देते हैं लेकिन अब उसके बाद में जब हम लोगों को PCC level पे या फिर founding level पे अगर हम लोगों को पहुँचना रहता है तो उसके लिए हम लोग excavation करते हैं अब excavation करने के बाद में जो भी हमारा level मिल जाता है वहाँ पे हम लोग रुक जाते हैं ठीके अब उसके बाद में हम लोग जो pile heads रहते हैं मतलब जो pile के उपर वाले मू रहते हैं जितने भी उन सबको हम लोग cut off level तक तोड़ते हैं तो उसके लिए बहुत सारे तरीके हैं बहुत सारे तरीके यूज होते हैं जिनसे हम लोग pile को break करते हैं बहुत तरह की modern machine हैं कहीं कहीं पे तो हम लोग round hydraulic equipment होता है उसको use करते हैं कहीं कहीं पे robot machines होती हैं और कहीं कहीं पे हम लोग pneumatic breakers यूज कर सकते हैं ठीक है ना बहुत सारे तरीके हैं जिनसे आप लोग pile को break कर सकते हो तो जब हम pile का demolition कर लेते हैं उसके बाद में हम लोग prepare करते हैं PCC के लिए bed तो ये specification पर depend करता है आपके drawing में क्या specification दिये होगे हैं उस पर ये depend करता है कि हम लोगों को PCC के लिए bed कैसे तयार करना है जो भी drawing में दिया होगा रहता है उस हिसाब से हम लोग material बिचाते हैं या फिर आप लोग जो loose soil रहती है उस पे भी आप लोग direct dressing कर सकते हैं और उसके बाद में PCC का काम start कर सकते हैं तो एक बार जो भी हमारी dressing हो गई है उसके बाद में हम लोग PCC कर देते हैं उसके ऊपर ठीक है ना हम लोग PCC कर लेते हैं तो अब बारी आती है reinforcement लगाने की तो reinforcement हम पहले से ready रखते हैं bend करके तो उसको अब लगाना रहता है तो हम लोग bottom का reinforcement बिचाते हैं उसके बाद में हम लोग top का reinforcement बिचाते हैं नीचे में जो भी cover block देना रहता है हमको जो भी cover दिया हो आई drawing में वो हम हम लोग adopt करते हैं और पूरे reinforcement को हम लोग fix कर देते हैं जो भी हमारा case हो जाए वो abatment का case हो जाए कोई peer हो तो उसको उस हिसाब से हम लोग still को fix कर देते हैं और उसके बाद में हम लोग एक बार still fix होने के बाद में फिर हम लोग उसकी shuttering लगाना चालू करते हैं shuttering लगाने के बाद में last stage रहती है concreting की तो last stages में जो भी हमारी side की condition है उसी साब से हम लोग concreting करने का arrangement करते हैं वो boom placer भी हो सकता है या फिर manually भी हो सकता है जो हम लोग shoot लगाते हैं pipe का उससे भी हम लोग कर सकते हैं या फिर अगर ज्यादा depth में है तो फिर हम लोग boom placer का यूज करते हैं और pile cape की casting खतम करते हैं तो यह stages होती है pile cape के construction की दोस्तों हम लोग सबसे पहले pile head को तोड़ते हैं उसके बाद में हम लोग loose metal हटाते हैं cut off level तक पहुंचके उसके बाद में हम लोग PCC करते हैं PCC करने के बाद में हम लोग reinforcement fix करते हैं reinforcement fix करने के बाद में हम ल पसंद आया होगा पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का आनंद ले सकें और देखते रहिए सिविल ग्यान